नमस्कार, मैं हूं मदन राज और आप देख रहे हैं राज तक न्यूज़। आपको बताते हैं कि हमारे साथ हैं सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी के प्रदेश प्रवक्ता अश्वनी मिश्रा जी, जो हमारे घर खुद चलकर आजमगढ़ से आए हैं। बड़ी सौभाग्य की बात है। तो मिश्रा जी का तो सबसे पहले हमारे घर आए, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद और हमारे राज तक न्यूज़ चैनल पर आपका स्वागत है।
आपका भी बहुत बहुत स्वागत है।
मिश्रा जी, अभी जो आपके पुराने सहयोगी थे, जो पार्टी बनाए थे, उसमें कुछ भगदड़ है, इस पर आप कुछ कहेंगे?
अब उस पर कहना क्या है, ये ये तो होना ही था और आगे अभी और बहुत कुछ होना बाकी है, तो इसमें कोई आश्चर्य की बात नहीं होनी चाहिए। अगर कोई व्यक्ति अगर किसी दूसरे के घर के बारे में सोचता है कि नहीं उसका घर उजड़ जाए, तो फिर उसका घर कैसे सकुशल रह सकता है, ये तो सभी लोग जानते हैं।
तो आपका कहने का मतलब है कि जो जैसा करेगा वैसा पाएगा।
जी बिल्कुल, जैसा करता है आदमी वैसा ही पाता है।
तो कुछ लोग बोल रहे हैं कि कुछ लोग क्या महेंद्र राजभर जी बयान दिए थे कि बृजेश राजभर ओम प्रकाश राजभर का आदमी है।
देखिए, एक समय में तो सारे लोग जो है अपने ही आदमी थे और अब अगर वो कह रहे हैं तो ठीक है, जो है अगर अपने आदमी हैं तो कोई दिक्कत नहीं है उसमें।
तो अगर जो बृजेश राजभर वापसी करेंगे आपकी पार्टी में तो आप लोग लेंगे?
ये तो समय बताएगा और जो हम लोगों का जो नेतृत्व है, शीर्ष नेतृत्व है, ये सारी चीज़ें डिसीजन जो है उनका अधिकार है और वहाँ पे अगर कुछ होता है तो फिर देखा जाएगा।
यानी ओपी राजभर जी बोल देंगे कि बृजेश राजभर का स्वागत है तो आप लोग विरोध नहीं करेंगे?
नहीं, विरोध वाली बात नहीं है और हम लोग जो है किसी का विरोध नहीं करते हैं और हम लोग का जो टारगेट है और जो लक्ष्य है समाज में जो है, जिस विचारधारा से हम लोग चलते हैं और महाराजा सुहेलदेव जी के विचारों पे, आदर्शों पे, डॉक्टर बाबा भीमराव अंबेडकर जी के आदर्शों पे, सिद्धांतों पे, तो इसमें जो है वो लोग तो कभी भी किसी का जो है हित जो है कहने की या ना तो सोचने की बात जो है कभी किए ही नहीं है। तो हम लोग किसी के अहित के बारे में क्यों सोचेंगे?
तो यानी आप कह रहे हैं कि हम लोग किसी को बुराई नहीं चाहते हैं, भलाई का काम करते हैं।
नहीं, हम लोग देखिए समाज के लिए आए हैं, हम लोग किसी व्यक्ति विशेष के लिए नहीं आए हैं कि नहीं हमारी अमुक व्यक्ति से जो है रंजिश है तो हम उसके बारे में कुछ नहीं। हम लोग का जो सिद्धांत है, जो नीति है, पार्टी की जो विचारधारा है, उसी पे हम लोग चलते हैं और उन्हीं के आदर्शों पे हम लोग अपना कार्य को जो है गति भी देते हैं।
कुछ लोग बोल रहे थे कि ओम प्रकाश राजभर में जैसे तीन लोग की ही बस चलती है तो वैसा ही बृजेश राजभर भी अपनी मतलब चलाना चाह रहे थे, तो सच है कि बस वो आपके पार्टी में तीन लोगों की ही सुनी जाती है, बाकी आप लोग पीछे पीछे घूमते रहिए?
नहीं, देखिए, अगर जो है तीन व्यक्ति की बात होती तो हमारे पार्टी के अंदर में जो है प्रदेश के अंदर जितनी भी जातियां निवास करती हैं, आदरणीय हम लोग के राष्ट्रीय अध्यक्ष जी जितने भी जातियों का नाम लेते हैं और उन सारी जातियों से हम लोगों के पार्टी के अंदर में प्रतिनिधित्व है, हम लोग का संगठन है और हम लोग जो है अपना बूथ स्तर से लेकर के और राष्ट्रीय स्तर तक का हम लोगों का संगठन है। तो हम लोगों के संगठन में सारे लोग हैं, हर वर्ग के लोग हैं। तो जो ये लोग बात कह रहे हैं कि नहीं सिर्फ जो है दो लोगों का, तीन लोगों का, तो ये बातें बिल्कुल भी निराधार हैं, इसमें कोई सत्यता नहीं है।
अभी आपके राष्ट्रीय अध्यक्ष जी बयान दिए थे कि इंडिया गठबंधन के कुछ लोग हमारे संपर्क में हैं, तो सिर्फ हवा हवाई कह रहे हैं कि सच में संपर्क में होंगे?
नहीं, देखिए, जब राजनेता होता है, बड़ा नेता होता है, वो किसी पार्टी का राष्ट्रीय अध्यक्ष होता है, तो वो तमाम लोगों से जो है जितने भी राजनीतिक पार्टियां होती हैं सबसे सबका संबंध होता है। तो अगर जो है वो कहें तो इसमें कोई गलत बात तो है नहीं, सबका सबसे संबंध होता है। ठीक है, राजनीति में जो है हमारा कहीं पे किसी पार्टी के साथ जो है मतभेद हो सकता है, लेकिन व्यक्तिगत रूप से तो किसी के साथ हमारा जो है मतभेद नहीं है।
अच्छा, एक बार आप लोग तैयारी कर रहे थे आजमगढ़ में रैली के लिए, एक आदमी पूछा था कि पूछिएगा जरूर कि आजमगढ़ में जो प्रधानमंत्री जी का कार्यक्रम लगने वाला था, खास करके आप लोग का जो पार्टी का जो स्थापना दिवस है, आप लोग तैयारी भी किए थे, तो फिर हुआ क्या कि वो कार्यक्रम टल गया?
जी, नहीं, वहाँ पे वो कार्यक्रम नहीं था। आजमगढ़ के अंदर में हम लोगों का कार्यक्रम जो है आदरणीय श्री नरेंद्र नरेंद्र मोदी जी प्रधानमंत्री का वो कार्यक्रम की बात हो रही थी। तो बीच में चुनाव आने के बाद में फिर सारा शेड्यूल जो है इधर उधर चेंज हुआ है, इसलिए थोड़े समय के लिए वो कार्यक्रम को जो जो है स्थगित किया गया। अभी जैसे ही डेट आएगी हम लोग फिर उस पर जो है अपने मिशन पे काम करने लगेंगे।
अभी हमारा अगला सवाल है कि कब बन रहे हैं मंत्री, कब बन रहे हैं?
मंत्री जी बहुत जल्द बनेंगे और अभी पांच राज्यों के जो चुनाव हो रहे हैं उसका जो है रिजल्ट जो है अभी दिसंबर में आना है। तो रिजल्ट वगैरह आए अभी, क्योंकि सारे लोग व्यस्त हैं और जितने भी लोगों को उस कार्यक्रम में जाना है तो इधर उधर चुनाव के दृष्टिकोण से सभी लोग जो अभी अपने स्थान पर उपस्थित नहीं है। जिस समय सारे लोग उपस्थित होंगे फिर वहाँ पे कार्यक्रम की रूपरेखा तय की जाएगी।
सोशल मीडिया पर एक वीडियो चल रहा था, शायद पुराना कि नया मैं बता नहीं सकता हूँ। हाँ, कुछ लोग कह रहे हैं कि जितना भी बयान दे रहे हैं ओपी राजभर मंत्री पद नहीं मिल रहा है, बौखलाहट है, इसीलिए बयान दे रहे हैं।
नहीं, देखिए, अगर बौखलाहट उनको मंत्री पद के लिए होती तो संभवतः वो पिछले अपने मंत्री काल में जो है मंत्री पद को जो है त्याग पत्र नहीं देते, वो फिर बने रहते पाँच साल और इसके बाद फिर जो है चुनाव जीत करके वो मंत्री बन जाते। लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, जो लोग कह रहे हैं वो सारी जो है फिजूल की बातें हैं और अनर्गल बातें हैं, उसमें कोई सत्यता नहीं है। उनको मंत्री जब बनना है वो मंत्री बनेंगे, इसमें कोई संशय नहीं।
आखिरी सवाल है कि अगर जो बृजेश राजभर आएंगे तो आप लोग खुलकर स्वागत करेंगे?
देखिए, अब वो तो समय बताएगा, वक्त बताएगा। राजनीति में बहुत सारी चीज़ें उलट-फेर होती रहती हैं और जिस समय जिस परिस्थिति में और जिस बेला काल में जो भी डिसीजन लिया जाता है उसके अनुरूप लिया जाता है। तो जब आगे जो है परिस्थितियाँ अगर जो है उस हिसाब से परिवर्तित होती हैं, कन्वर्ट होती हैं, तो किसी का व्यक्तिगत तो दुश्मनी है नहीं। तो पार्टी है, पार्टी में तमाम प्रकार के विचारधारा के लोग हम लोगों को एक साथ में चलते हैं। तो ठीक है, कहीं से भी कोई आता है, अगर जो है उसको लगेगा कि नहीं हमको सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी के साथ चलना है तो उसका स्वागत है, कोई दिक्कत
कुछ पत्रकारों का वीडियो वायरल है जिसमें अपने आप को लोग अपमान अपमानित महसूस कर रहे हैं, इस पर क्या कहेंगे आप?
नहीं। देखिए, हम लोग की ही एक पार्टी ऐसी पार्टी है सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी की, जो कि नेताजी हम लोगों के राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय ओम प्रकाश राजभर जी हमेशा पत्रकारों के लिए बात करते हैं कि नहीं इनका भी जो है एक एसोसिएशन होना चाहिए, इनको भी सरकार से तमाम सुविधाएं मिलनी चाहिए। और इन्हीं के लिए नहीं बात करते हैं, पत्रकार के लिए ही बात नहीं करते हैं, वो जो है पुलिस के लिए बात करते हैं। जैसे कांस्टेबल लोग हैं और तमाम लोग हैं कि इनको जो है उस हिसाब से भत्ता और जो है तमाम चीज़ें दी जाएं। आज से बहुत वर्षों पूर्व की सारी चीज़ें जो है लेके चलते हैं लोग। तो हमेशा जो है बात करते हैं, तो कोई भी अगर पत्रकार है तो हमको तो ये नहीं लगता है कि नेताजी किसी भी पत्रकार को बाइट देने से मना करते हैं, कभी ऐसा किए नहीं है।
तो फिर उस पत्रकार को ऐसा क्यों करें कि मैं नहीं दूंगा, आप छोटे न्यूज़ जैसे भी हो।
नहीं, देखिए, छोटा बड़ा का बात नहीं होता है। जब भी कोई जो है बाइट लेने जाता है नेताजी का, तो नेताजी के पास में अगर समय नहीं भी होता है तो वो थोड़ा सा 10-5 मिनट के लिए कह देते हैं कि आप लोग थोड़ा सा रुक जाइए, हमारे पास समय होता है तो हम आपको बुला लेते हैं। फिर इसके बाद में वो उस कार्यक्रम को संचालित करते हैं। लेकिन अगर नेताजी के ऊपर कोई अगर कह रहा है कि नहीं इस प्रकार से जो है नेताजी किए हैं, तो ये तो मानने वाली बात नहीं है, क्योंकि जिस आदमी के लिए नेताजी झगड़ रहे हैं सदन के अंदर में, फिर उसका जो है अनबल जो है कहाँ से नेताजी सोचेंगे? कभी ऐसा हो ही नहीं सकता है। जिस पत्रकार एसोसिएशन की बात करते हैं नेताजी, और कोई पत्रकार ये कहे कि नहीं हमको जो है नेताजी ये कहें, तो ये मानने वाली बात नहीं।
ठीक है, ये थे अश्विनी मिश्रा जो सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी के प्रदेश प्रवक्ता हैं। इनके साफ शब्द में कहना है कि किसी के भी अपमान हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष नहीं करते हैं। और एक शब्द ये भी कहे कि अगर ओपी राजभर किसी भी चीज़ पर फैसला लेते हैं तो उनका मान्य होगा। आपकी क्या राय है आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। ऐसे ही खबरों के लिए राज तक न्यूज़ चैनल देखते रहिए। मिश्रा जी, राज तक न्यूज़ चैनल में आप आए, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
जी, आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद। जय सुहेलदेव।